लो दोस्तों गूल मॉर्णिंग कैसे हैं आप सब लोग आजा आपको लाए यह देली ब्लॉग अपना तो आज के डैली ब्लॉग में हम जाघ है हम नी होनडा सिटी जा रहे हैं सर्विस यूद्ध फोड़ी गाड़ी को सुधार दो अपनी गाड़ी को तो गाईस वह कराने जा रहे हैँ हम आज अब हम अपनी गाड़ी पे कॉस्मेटिक सब्सक्राइट्स करने वाले हैं क्या क्या करेंगे वो शरप्राइज है वीडियो हमें बने रहना लेगे ना यह बता रहा कौन से वहलार पीछे भी दिखा देता हूं यह पड़ो जीटी लिखा है ठीक है तो भाई पॉर्टर जीटी मजाक निकरूंगा गाई अपनी नहीं है ठीक है अपनी बहुत जल्द आने वाली है ऐसी दिखेगी बट यह हमारे फ्रेंड की है तो बाकी बट दिखाना था भाई अपना भी एक दिन ऐसी आएगा अपनी खड़ी होगी इसी सेम पार्किंग लॉट में ठीक है सेम टू सेम फिलाल इसका चलते हैं बाकी गई दोनों गाना लुक चेक आउट करो यार दोनों एक तम आमने बगल बगल में खड़ी होती है तो कैसी क्या लगती है सिटी बढ़ बाकी तो बाइस अपनी गाड़ी का भी देख लीजिए इसकी रेंज बची है एक्सपी 95 दलवाएंगे अपने तो भाई 95 ही चाहिए आपको तो पता ही है एक्सपी 100 डालने के बातों गाड़ी क्या होता है वाई एक्सपी 95 इठीक है काम का पांच पांच यार चेचे यार का पेट्रोल डलवा उसके बाद गाड़ी बगे ना पाइदा गया बात तो सही है यह बड़ी आ है वाई बोलते हैं एक्सपी 95 के लिए 95 कर दिए अंकल जी एक फुल फुल आगे ले लो चलो बाई आगे ले ले लेते हैं इस डलवा लिया था गाईज एक्सपी 95 3464 का डला है 34 सेटर के राउंड बागी ट्रेप रिसेट में आप देख लीजिए 437 की रेंज दिखाता है ठेक है ट्रेप पे ट्रेप भी दोनों रिसेट कर दिया है चलो बाई अब चलते हैं तो गाईज हम आ चुके अपना होंडा सेटी के सर्विस सेंटर पे पीरा गड़ी में लोकेटेटा है रिंग रोंड होंडा तो आप गड़ी यहां पर घड़ी कर कि यहां था कि भाले ट्यशक पाली फिर नहीं अइफ जोंड इस बीना भूंपर कहां होती है तो यहां प्या वाद आए जमार बेचे हैं यह पड़ा अपर अब देखना एसमन नहा क्या लगने वाला हैं आई बेचे झाल झाल यह देख लोग वाइज इस पूरे के पूरे डबे के अंदर हमारा नया वंपर का सारा का सारा फिटिंग रखा है तो आपको बता ही देता हूं क्या कराने वाले हैं हम अपनी गाड़ी को जो न्यू वाली होंडा सेटी आपने देखी होगी उसमें कनवर्ट कर रहे हैं जो भी बैसिक बैसिक बताजे मैंने कि हम अपनी गाड़ी को फेसलिफ्ट में कनवर्जन कर रहे हैं जैसे हमने पॉर्चन हो करा था फेसलिफ्ट में लेंडर कि बनाए थी हमने वैसे हम अपनी हॉंडा सिटी के अंबर भी कर रहे है तो गाई यह पढ़ा पुराना अभी देखने म अपनी लोवर की रिल है जो अब हमारे वंपर में थी अब दिखा दू दिखाओं यह देखो भाई यह नए नए वंपर की कारवन फाइबर कारवन फाइबर कारवन फाइबर कितना बढ़िया पैटन है यार देखना लगने का आथ क्या लूप आएगी थोड़ा थोड़ा आपको लुक समाज आजा जाएगा पुराना वंपर नए वंपर आज दू आज दू आज दू आज दू आज दू आज आज दू आप यह पने पहले एक लिफ्स में देखा था कि हम अँड़ा जे फिट कर वारे थे अब हम फिलाल कड़े हैं देख लीजिए मॉंस्टर डिटेल एंजन कस्टम रोहिनी में खड़े अभी हम तो गाइस कल हमारे को आज देट हुए तो कल बारिश हो जाता हो गए तो आपको ठीक से मैं एंड का प्रॉपर लुक दिखाने पाएदा और मैंने वह जान बूच के भी निगादा क्यूंकि आपको इसान दिखाए कि देखो हमने सिर्फ किटकी इंस्टोलिशन अपने करा दी थी बट कॉस्मेटिक में अभी हमारे बहुत सारे मॉट्स होने थे अभी हमने अपनी पूरी कार को डीक्रोम करा दिया इतना भी क्रोम था गाड़ी में वो सबको ब्लैक डाउट करा दिया ब्लैक आउट भी ऐसा ही कोई हलका उनका ब्लैक आउट नहीं है गाइस प्रॉपर हाइड्रो डिपिंग में हो वाए ठीक है तो इस बार आपको लुक अप प्रॉपर तरीक है दिखाऊंगा आप गाड़ी यहां से फिक कर लेते हैं ठीक है उसका आपको प्रॉपर ओपन ज गो गाइस इंडिया ओनली होंडा सिटी फिफ्ट जैन यहां प्रॉपर से प्लेन जा रहा है अवास तेजारी होगी सौरी माइंड मत करना बट यह देखो गाइस भाई साब जो नई वाली होंडा सिटी फेसलिफ्ट आती है ना गाइस उसके टॉप मॉडल वाले बंपर्स हमने चूज करें अपनी कार के लिए आप फॉरंट का तो आपने देखे लिए बैक का लुक देखो ओ आई साब क्रेजी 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 और जैसे कि मैंन आपनी कार को पुरा डी क्रोम भी कर दिया वाइथ ठीक है गाइस जैसे आप रूफ देखो रूफ भी आपकी सारी ब्लैट ऑट हो गए है हम पर ऑडा रेंठल ही सारे ब्लैट आफ और ऑबलने पूरा और ho إ Меня डिक्रोम कराई यह से वह भी कोई कि जितना भी आप देख रहे हो A to Z हमारा हाइड्रो डिपिंग में रखा है पेंट में नहीं हो रखा आपको एक एस्टिमेट दे रहता हूं अगर आप अपनी गाड़ी को पूरा डीक्रोम कराते हैं जैसे आपके सिडान होंडा सिटी वर्ना बगरा वर्टस या आपते सलाव बढ़ती ही है ठीक है तो हमने अपनी गाड़ी में जो भी करा ना वह आपको एक्जैक्ट टोटल लिस्ट आपको एंड में दिखाऊंगा पहले एक आपको लमसम बता रहा हूं कि हमको क्या के कौस्टिंग आई है ठीक है तो आपको बता दिया हमारा हुआ है सारा डीक्रोम है वैन्हें आपकी फॉरन्ट ग्रिल वेकर आप है यह भी सब आपका प्यानो ब्लैक हुआ यह दो नहीं आपाने छाइज नहीं है है यहाप स्मूद स्मूदनेस देखिए रैप में नहीं आ सकती और उपर विज़ आप रूफ की बात करेंगे रूफ में भी आप देख पाएंगे थोड़ा पर स्मूदनेस आपको देख रही होगी आप यह देखिए हमारा सं रूफ है ठीक है सं रूफ में इसमें कोई फरक लग रहा है इतनी फिनिशिंग रैप में नहीं आ सकती ग्लॉसी जो राप होता है एवरी डेनिशन का उतमें नहीं आती हमने अपनी जो रूफ कराई है वो पीपीएफ कराई है ब्लैक पीपीएफ इसको कहते ना यूएस से मेड़ पीपीएफ है मॉन्स्टर से हमने कराई पीपीएफ भी तो उन्होंने बताया था कि अगर आप अपनी रूफ को रैप कराते हो एवरी डेनिशन में तो उसकी कोश्टिंग लंसम आती है 3000 के करीवन अगर आप इसको पीपीएफ कराऊगे तो उसकी कोश्टिंग आई कि लंसम 5000 पे करीवन तो 2000 पे का डिफरेंस आ र लाए लुट इस गारी को हमने अपनी अपनी इंडिया आपनी नीलिया यहीं करें रहा हुआ जो हमारे मौट हो रखा है इसमें स्टेश टू इंडिया में अज तक किसी नहीं करा है अपनी हॉंड़ा से फिफ़ेंशन के अंदर आपकी वी जो हमने काम कर रहता प्रफोर्मे आप इसमें जो कोस्मेटिक मौर्ज भी हमने कर दिए उससे तो प्रॉपरली बनी चुकी है तो अगर इतना किसी की मौडिफिकेशन जो तो भाई फिल फ्री कमेंट करना हमारी वीडियो में हमको बताना हम भी कुछ होंगे है हमार को कोई वो नहीं है हम तो अपने भाईयों की भी गाड़ी साथ मनाने चाहते हैं हमें कोई वो नहीं है कि इगो प्रॉब्लम की मेरी होनी चाहिए बस और किसी की होनी नहीं चाहिए सब भाई करा है सब की अच्छी लगए हमें खुद मज़ा आता है बाकी तो इसमें आपको तो गाई जब आप यह लोग सोच रहे होगे वो क्या है बेसिकली वो नीचे नीचे की स्प्लिटर्स हैं ठीक है अब वो ऑनलाइन यूट्यूब दगर पर सर्च भी करें ना आरे स्किट तो भाई मेरे को इतनी पसंद नहीं आया थी क्योंकि वह सिरफ स्प्लिटर्स किट है यार वो अभी भी तूट सकते हैं एभी अस अब आपको एक चीज तो मिसिंग लग रही होगी अपने अलॉय तुसार भाई आपको पता ही है हमने पहले अपने अलॉय गाड़ी में डाल रखे थे 17 इंच के लेंजों के लॉय भाई उसको डानले के बाद दिखाड़ी में पर्फॉर्मेंस का डिए डाउन के रहा था हम हमारी गाड़ी आपको पता है कि ड्रैगरेस वेगरा में ली करती है तो उससे काफी फरक आता था हमारी गाड़ी में लॉंच वेगरा में तो इसलिए हमने वापिस कंपनी के 16 इंच डाल दिए आप बोलो कि तुसार भी 16 इंच का कोई और रिम लगा लो तो भाई अभी पर मैं आपके बात करना चाहूंगा ओपनली देखो अब मैं होंडा की पहले तो बड़ी तारीफ करता रहा बट आज में को चीज उनकी खराब लगी तो मैं बता भी रहा हूं आपको मैंने अपनी होंडा में जब और लगाया था बंपर वेगरा के लिए तो उन्होंने में उन्हों ने खाता की सर आपको सारा का सारे समान खाइदना पड़ेगा जो भी अंदर का पूरा का पूरा कोोटेशन आता है वंपर का तो मैंने का था सर उसके में को जरूट नहीं तो अंदर के जो फिटिंग बैसिकली वह भी पर्शेस करने पड़ेगी फिफ्ट जैन की औ अगर लगे वो तो मुझेने का चलो ठीक है सरा आप करें तो ले लिते हैं तो मेरे को जो कोटेशन आए थी ना गाइस फॉरंट के पूरे बंपर की एसेम्बली के आई थी 13500 रियर बंपर की हमें आई थी 10,000 रुपीज के अराउंड फूरी असेम्बली की कॉस्टिंग अगरे बंपर की अब उसके बाद आप बात करो भाई तो यह कोटेशन मेरे को आया था इसके लिए अगरी हो चुका था पार्ट मेरे आये पहली बात तो पार्ट जो एक हफता डेड़ हफता बोला था वो पार्ट को आने में एक सव महिना लग गया तो भाई उसमें बहुत डिले होगा चोटे चोटे पार्ट के लिए बहुत डिले कराया गया होंडा की तरफ से अब जग फाइनल बिल हुआ ना गाईस तो मेरा कोटेशन पहुच गया 49,000 रुपीज का अब मेरे को जटका क्या लगा कि भाई जहां हमारा 36,000 कोटेशन था वहां 47,000 कैसे पहुच रहा है तो उन्होंने का सर आपका जो अभी हमने कोटेशन 36,000 का बेढ़ आता उसमें बंपर इंक्लूड ही नहीं थे मैंने का यार 36,000 रुपीज देने के बाद भी उसमें front and back बंपर इंक्लूड नहीं है तो उन्हें का हाँ जी सर मेजर ली जो कॉस्टिंग थी हो सारी किसारी जो अंदर की फिटिंग्स की थी एने ग्रिल बगर की थी उसकी थी बंपर की कॉस्टिंग्स नहीं थी क्यों नहीं हो रहा था तो मैंने का यार भीया इतना जादा difference भाई मैं कैसे करूंगा आप बता तो सकते थे मेरे को फिर issue के आया कि मैंने का भीया मैं वापिस भी नहीं करा सकता कुछ समान ऐसे करकर के ना मैंने को जब हमने फिटिंग करना चालो करा गाड़ी में तो पुराने अंदर की में बलका नहीं सकता यह वह तो यार मैंने का भीया आप रेट भी मेरा कोटेशन 36000 का 47 के राउंड लेके 49 के राउंड लेके जा रहे हो और मेरा इतना सारा पार्ट जो अंदर का वेस्टेश था वो भी आप मेरे को खरीद वारे हो तो इसा तो मत करो तो उस चीज में फिर में भैज रुपीज है और अपना टू थाउजन रुपीज की करीबन करीबन के मारे नीचे की रिल है फॉगलेंप हाउजिंग वेरा आप 2000 और माल लो तो बाई कहीना कहीं करते मेरा 10 से 15000 रुपे में काम हो सकता था और पेंट की कोश्पी में बालनो चलो हद मारके 20,000 रुपे में मेरा पूरा काम हो जाता बट वहीं उस चीज के 20,000 पे काम के लिए उन्होंने मेरे से 47,000 रुपीज खर्च करवा दिया ओलमस्ष ओलमस्ष पचास जार पे मोटा-मोटा 27,000 रुपीज मैंने एक्स्ट्रा पे करा है बेफाल्तू का आप समझ रहे हो बेफाल्तू का मैंने 27, सेवन थाउजन रुपी एक्स्ट्रा पे यह तो यह चीज मेरे को अच्छी नहीं लगी होन्डा की तरफ से कि बैए ऐसे उन्होंने मेरे साथ करा चलो भाई कोई दिककत नहीं आपने नहीं हुए मैंने अपनी फीटिंग लगी और मेरे उन्हों न यह भी बात बोली थी भा पड़े रखते हैं मार्केट में यह चीज का थोड़ा ध्यान रखना चाहिए होंडा वालों को यार जब आपके अन्ने स्री चीज आप क्यों कस्टमर को बेच रहे हो होंडा की जितनी भी कार्स की एक भी पार्ट की काउंटर सेलिंग भार आफ्र मार्केट में नहीं होती उपर से तो आप लोग को मैं बता रहा हूं अब बता रहा हूं अब अपने सब इंडिया में पहले बार कराया है तो मैंने जो भुगतना था भुगत लिया बस आप लोग ना वुगत ओ तो इसलिए आपको पूरा का पूरा है बैक बंपर अपना डिफ्यूजर सिर्फ यही दो पार्ट आपको मंगवाने अंदर अंदर के असेंबली आपको किसार खरीद नहीं पड़ेगी तो भाई मत बिलीफ गरना सेम टू सेम हैं फिफ जन्रेशन फेसलिफ्ट की तो उसी में आपके बहुत सारे कराने सब तो आप करा ले ना मैंने नहीं कराया वो मेरे मर्जी थी पेंट में तो चलो अच्छी कॉलिटी में होंडा की तरफ से उसी में नहीं बोलूंगा बट में जो फिटिंग्स वेगरा में अंदर के जो पार्ट में बहुत जाद एक्सेसिव कॉस्ट लगी भाई वह बेवाल तुका था में तो यही बात ती देखो ऑंडा की पसंद नहीं यह चीज देख लिए गाईस कितने गाविल है 47233 यह सार का सारा बेवाल तुका है आपको सारे का सारे पेजिज दिखा रहा हूं मैं पहला पेज आपने देख लिया दूसरा पेज आप देख है 47,000 रुपीज बंपर्ज वगरा का पेंट वगरा इंक्लूड करें जो कंपनी ने करा था काम उसकी बाद जो हमने कॉस्मेटिकली मॉडिफिकेशन करी है इसे हाइड़ो टिपिंग वगरा डीक्रोमिंग वगरा हमने जो करी है तो अगर आप अपनी गाड़ी को डीक्रोम इसमें लाइट भी चलती है इसका लुक भी आपको दिखा दूँ हमें इसकी कॉस्ट आती है 6,500 रुपीज और तो बाकी ऐससे गाड़े में कुई बचा नहीं करता हूं आपको वीडियो अच्छे लगी होगी अगर यह वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक करना शेर करना है और मारे चैनल को सब्सक्राइब करना और गाइस कमेंट में बताना आपको यह लोग कैसा लग रहा है इसका प्लेस प्लेस और जो भी आपको तो भी आपको वेकार चिल लगी वो इस वीडियो में पक्का कमेंट में बताना थैंक यू वाचिन गाइस